आज हम इस वीडियो में जानेंगे हम कैसे NASA Science Fest जो एक तरह का exhibition है उसमें हम कैसे register कर सकते हैं और दूसरी चीज हम जानेंगे कि हम अपना नाम अगले Mars Mission में कैसे भेज सकते हैं Welcome to our channel Space Talk तो पहले अपडेट नासा की तरफ से है USA के एक company है जिसका नाम है USA Science and Engineering जो एक non profitable company है और वो हर साल exhibition रखती है तो इस साल Corona pandemic के वज़े से virtual exhibition रखा गया है उसमें हम कैसे register कर सकते हैं? registration की last date है 31st October उससे पहले आप exhibition को देख सकते हैं, वहाँ पर study कर सकते हैं, अपने interest के field पे expert से आप question answer कर सकते हैं मैं इस exhibition की link नीचे description में दे दूँगा, कैसे register करना है मैं पहले एक बार आपको बता देता हूं, नीचे दिये हुए link को आप click करेंगे तो आपको ऐसा interface मिलेगा, उसमें आपको नीचे जाना है और एक छोटा सा लिखा हुआ click here to access the science fast registration system, उसको click करेंगे तो फिर उसके school की group को इस exhibition में register करवाना चाहते है, आप individual registration को click करेंगे, उसके बाद हर date wise exhibition है, आप जिस date को कर रहे हैं उस date को select किजेगा, जैसे आज 5 तारिक है तो मैं 5 तारिक को register now कर रहा हूं, फिर आपको आएगा register for an account आप उस पर click करेंगे, फिर आप से ये basic requirement मांगेगा, name, email, address, password व आएगा join session, फिर आपको एक item option आएगा, जिसमें जो date आपने select किया था, उसमें join हो जाएगे, फिर आपको ऐसा को दिखाए देगा, ये exhibition का front view है, जिसको इन्होंने lobby का आए, मैं पिछले exhibition का आपको कुछ photo दिखा देता हूं, तो आपको कुछ idea हो जाएगा कैसा exhibition होता है, और अगर आपको कोई doubt है, तो नीचे लिखा हुआ है welcome start here, उसमें आपको बताया गया कि exhibition को कैसे देखना है, कैसे question पूछने है, अपने experts से और बहुत कुछ, दूसरा update भी NASA की तरफ से, जैसा आप लोग को याद होगा, इस साल मार्च में, NASA ने एक boarding pass इसू किया था सबको, जिसमें अपना नाम हम preserve variance spacecraft के दोरा मार्च पर भेज सकते हैं, उसमें 3 microchips लगे हुए हैं, जिसमें लगभग 10.9 million names उसमें register हैं, जिसकी photo आप देख सकते हैं, जो 3 microchips हैं, उसमें सबका नाम लिखा हुआ है, इस बार फिर से boarding pass जारी किया है, NASA ने, next Mars mission जब भी होगा, उस उसकी link भी मैं नीचे description में दे दूँगा, आप उसमें register कर लें, मैंने भी एक नाम भेजा है, जो आप देख सकते हैं, screen पर, आज के लिए बस इतना ही update, कल मिलते हैं कुछ नई interesting update के साथ, मैं रोजाना ही space related, ऐसी update लाता रहता हूँ, तो उसके लिए आप चैनल सब्सक्रा